हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। हमारी आज की कहानी का नाम है दिक्कत। अपने बेटे बहू को सामान पैक करते देख सारिका जी आखिर पूछ ही बैठी, बेटा काहे की पैकिंग हो रही है? ओ माँ, आज ही जाना पड़ेगा वापस, कुछ दिनों में ही बच्चों के स्कूल खुल जाएंगे, उनका होमवर्क करवाना होगा। और संजय सोचने लगा, पर बेटा अभी तो कुछ ही दिन हुए हैं, तुम लोग तो पूरे एक महीने के लिए आए थे, ऐसी भी क्या बात हो गई। उनकी बहू काव्या बोल पड़ी, मम्मी जी बहुत काम होते हैं, संभालते संभालते दिन कम पड़ जाते। सारिका जी अनजान नहीं थी इस घटना से। पिछली रात को ही पानी पीने उठी तो सुना था बहू को बोलते हुए, संजय चलो यहाँ से, यहाँ आकर मेरे बच्चे तुम्हारे मम्मी पापा की संगत में बिगड़ जाते हैं, मेरी बात भी नहीं सुनते, पढ़ने को कहती हूँ तो पढ़ाई भी नहीं करते, बस खेल कूद में मगन रहते हैं। जैसी तुम्हारी मर्जी बच्चों, अभी रुकते तो कुछ और दिन बच्चों के साथ गुजार कर अच्छा लगता। खैर हमें अच्छा लगने के लिए तुम लोगों को अपना नुकसान नहीं करना चाहिए, फिर कभी छुट्टी मिले तो ज़रूर आना। दूसरे कमरे में सारिका जी भीगी आंखों के साथ चली गईं, जिसे विमलेश जी ने देख लिया। पूछने पर सारिका जी ने बताया कि कोई बात नहीं है जी, बच्चे आज ही जाने को हैं तो मन दुखी है। यह बात सुनकर विमलेश जी थोड़े गुस्सा हो गए, ये तो एक महीने की छुट्टी पर आए थे ना, अब जाने दीजिए, आजकल अलग ही ज़माना है, हर प्रकार से बच्चों के होमवर्क ट्यूशन है, फिर इतने दिनों घर को बंद रखना भी ठीक नहीं। क्या ठीक नहीं सारिका जी, ज़माना नहीं बदला है, बच्चे बदल गए हैं, हम बुजुर्गों को खुश नहीं देख सकते। इनके बच्चों संग अच्छी गुजर रही थी तो इनसे देखा नहीं गया होगा। मैं सब जानता हूँ सारिका जी, पर हम किसी को कुछ कहना नहीं चाहते, लेकिन एक दिन आप देखिएगा कौन पछताता है। सारिका जी विमलेश जी को चुप कराती हुई किचन की ओर सरक गईं। जानती थी कि बहू तैयारी में पूरा दिन निकाल देगी, गाड़ी तो रात की है, फिर भी। सारिका जी और विमलेश जी को इस बात का अफसोस रहता कि उनका बेटा समय रहते अगर सही गलत नहीं समझ सकेगा तो भविष्य में दिक्कत होने वाली है। संजय हर फैसला काव्या की नज़रों से करता है, चूँकि वह अपनी पत्नी से बहुत प्यार करता है। उधर वापस चले आने के बाद संजय अपने धंधे पानी में मशगूल हो गया और काव्या अपने घर में। कुछ दिन बाद बच्चों के स्कूल भी खुल गए। दो दिन बाद स्कूल से नोटिस आई, पेरेंट्स को बुलाया गया था। संजय और काव्या बच्चों के साथ लिए स्कूल पहुंचे तो बच्चों की शिकायत मिली, कोई होमवर्क नहीं कराया गया था, कोई भी आर्ट और क्राफ्ट तैयार नहीं थे। संजय काव्या की तरफ देखने लगा तो काव्या झूठ बोल गई, सर लगता है बच्चे गलत नोटबुक लेकर चले आए होंगे, मैं भिजवाती हूँ अगले दिन। अगले दिन का क्या मतलब है काव्या, तुम ही तो बैग तैयार करती हो, तो बच्चे गलत नोटबुक कैसे लाए? खैर पेरेंट्स मीटिंग खत्म हुई, दोनों घर आ गए। संजय गुस्सा करने लगा, ये क्या था काव्या, तुम लापरवाह कैसे हो गई? इस बार तो तुम्हारी वजह से घर पर भी नहीं छोड़ा था बच्चों को।
जबकि हम पूरी छुट्टी गुजार कर आते थे तो कभी ऐसी नोटिस नहीं आती थी, बल्कि सारे होमवर्क पूरे होते थे। मैं खुद देखता कि बच्चे मेरी माँ के पास ज़्यादा रहते थे तो कभी गड़बड़ नहीं हुई। इस बार तुम्हारे साथ रहें तो पहली बार में ही शिकायत मिल गई। संजय ना समझ तो था नहीं, वह अपनी पत्नी को प्यार के बल पर समझदार और होशियार बनाना चाहता था। उसने अपने पापा से सीखा था, घर को स्वर्ग बनाना हो तो पत्नी का साथ दो, क्योंकि वो भी हम भाई बहनों को हर छुट्टियों में कभी दादा दादी के घर तो कभी नाना नानी के घर जाने देते थे। लेकिन हमारी मम्मी ने कभी भी गलत फ़ायदा नहीं उठाया। वो अपनी ज़िम्मेदारी और परिवार की अहमियत को महत्व देती थी, जिसकी वजह से उनके सारे बच्चे अपने पैरों पर खड़े हैं और मम्मी पापा से दूर भी। उन्होंने यही शिक्षा हमें भी दी, लेकिन तुमने उसका गलत मतलब निकाला। तुम्हारी वजह से इस बार वो बच्चों के साथ खुशी के दो पल भी नहीं गुजार सके। स्कूल में बच्चों के साथ साथ पेरेंट्स की भी गलती बताई गई तो काव्या को बुरा तो लगा था, वह भी जान गई कि समय के साथ खिलवाड़ करना भारी पड़ सकता है। बच्चे दादा दादी के संगत में पूजा पाठ, प्रेरक कहानियाँ, संवेदना सब कुछ सीखते हैं, जो बड़े होकर बहुत काम आते हैं जीवन में। यह सब कुछ अकेले करने के बजाय अच्छा है कुछ ज़िम्मेदारी बुज़ुर्गों को भी दे दें, क्योंकि जो सीख अपने देंगे वो दुनिया के किसी स्कूल में नहीं पढ़ाया जाता। उसी समय काव्या ने ठान लिया, खाने की तैयारी कर डाली और बच्चों को साथ लेकर बैठ गई होमवर्क कराने। दो तीन घंटे की कड़ी मशक्कत के बाद सब तैयार था, लेकिन संजय से नज़र नहीं मिला सकती थी। काव्या औरों की देखा देखी में अपना खुशनुमा माहौल वाला घर परिवार तोड़ने की तैयारी कर रही थी, लेकिन उसकी अपने ही घर की नींव हिलती जान पड़ी। कुछ गलत देखने का असर था काव्या पर, संजय जान चुका था। वह समझाने लगा कि जो चमकता है ज़रूरी नहीं कि वह सोने की चमक ही हो, इसलिए तुम अपना फ़ायदा और नुकसान समझ कर ही फैसला किया करो। मैं तो हमेशा तुम्हारे साथ ही हूँ, मेरे माता पिता की खुशियों का ख्याल भी रखो। अगली छुट्टी में बच्चों ने सारे भेद खोल दिए थे दादा दादी के सामने कि उनकी मम्मी दिन भर मोबाइल पर लगी रहती थी, इसलिए पढ़ाती नहीं थी। इस बार पूरी छुट्टी बच्चों ने दादा दादी के साथ गुजारी। सारिका जी और विमलेश जी खुश थे कि उनके बच्चे परिवार की अहमियत समझ चुके थे और उनकी खुशियों की कीमत भी। आशा करती हूँ दोस्तों आपको हमारी कहानी ज़रूर अच्छी लगी होगी। धन्यवाद।